नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सिलसिला बाजारों का में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और सिलसिला बाजारों का मैं आप सबके लिए आज एक बार फिर से हाजिर हूं कमोडिटी बाजार का अपडेट लेकर। जानेंगे कि आज सुबह के कारोबारी सत्र में कमोडिटी बाजार किस हिसाब से खुलता हुआ नजर आ रहा है, किस कमोडिटी के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल रही है और उस पर एक्सपर्ट की क्या राय है, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। तो कमोडिटी बाजार में सबसे पहले शुरुआत कर रहे हैं यहाँ पे नॉन agri कमोडिटीज़ में सोने और चांदी से। देख रहे हैं कि सोना इस वक्त $1737 पर और सिल्वर $22.4 पर कारोबार करते हुए नजर आ रहे हैं। हम देख रहे हैं कि सोना और चांदी अपने पहले वाले लेवल से भी नीचे की ओर गिरते हुए नजर आ रहे हैं। धीरे धीरे सोने चांदी की कीमतों में जो लेवल्स थे अब वो और भी ज़्यादा टूटते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल ये जो यूएस ट्रेजरी यील्ड्स हैं उनमें तेज़ी है और दूसरा डॉलर में तेज़ी देखने को मिली है, जिसकी वजह से सोने चांदी की कीमतों में अभी एक गिरावट का माहौल देखने को मिल रहा है। इससे पहले हमने देखा था कि फेड की तरफ से जो संकेत दिए गए थे ब्याज दरों में बढ़ोतरी के, उन संकेतों के चलते जो निवेशक हैं, जो इन्वेस्टर्स हैं, वो सचेत हो गए थे, काफ़ी सतर्क हो गए थे, जिसकी वजह से उन्होंने सोने से जो निवेश था वो खींच लिया था, वापस ले लिया था। सोने में कम निवेश देखने को मिला था, जिसकी वजह से सोने चांदी की कीमतों में एक गिरावट दर्ज की गई थी और वो गिरावट हम अभी भी देख रहे हैं कि वो जारी ही है। बात करें कच्चे तेल की तो देख रहे हैं कि WTI इस वक्त 1.5% की गिरावट के साथ $74 पर और ब्रेंट crude oil 1.5% की गिरावट के साथ $77 पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। हम देख रहे हैं कि WTI और ब्रेंट crude oil आज 1.5% की गिरावट के साथ कारोबार करते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल पहले देखने में ये आया था कि कच्चे तेल की जो इन्वेंट्रीज थी, जो स्टॉक था अमेरिका के अंदर, वो थोड़ा कम देखने को मिला था, जिसकी वजह से कच्चे तेल की कीमतों में एक बढ़त देखने को मिल रही थी। और दूसरा ऐसा अनुमान लगाया जा रहा था कि कच्चा तेल की जो डिमांड है वो ठीक ठाक देखने को मिल रही है, क्योंकि जिस हिसाब से कोरोना की जो वैक्सीनेशन रोल आउट हुई है, टीकाकरण का जो कार्य है वो बड़े पैमाने पर चल रहा है। पूरे दुनिया भर में गतिविधियाँ काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही हैं फैक्ट्रियों के अंदर कामों की, जिसकी वजह से हमने कच्चे तेल की जो कीमतें हैं उनके अंदर बढ़त बनती हुई देखी थी। लेकिन अब आज खबर ये निकल के सामने आई है कि कच्चे तेल की जो इन्वेंट्रीज़ हैं उनमें यूएस में एक अब ठीक ठाक लेवल्स देखने को मिल रहे हैं, एक बढ़त देखने को मिल रही है। तो आज सोना, चांदी, कच्चा तेल और basemetals में क्या करके चलना सही रहेगा, आइए जान लेते हैं रूपा जी से। रूपा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Market Times TV पर।
जी शुक्रिया।
रूपा जी, देख रहे हैं कि सोना चांदी तो अब धीरे धीरे और ज़्यादा लुढ़कते हुए नजर आ रहे हैं, कीमतें और ज़्यादा टूटती हुई नजर आ रही हैं। तो रूपा जी, अब आपको क्या लगता है, जिस हिसाब से सोना टूटता हुआ नजर आ रहा है तो क्या लगता है, क्या सोना नीचे $1600 के भी लेवल्स दिखा दे तो कोई बड़ी बात नहीं होगी?
देखिए, अभी फिलहाल जो है डॉलर के अंदर स्ट्रेंथ है, इस वजह से सोने के अंदर प्रेशर जो है वो बनता हुआ दिखाई दे रहा है। और अभी देखिए, अब डोमेस्टिक मार्केट में कोई बहुत ज्यादा गिरावट नहीं आई है, वहीं 45,900 के अराउंड जो है अभी भी मार्केट देखने को मिल रहा है। तो अभी जो है फेस्टिवल सीजन की डिमांड आगे निकलती हुई दिखाई देगी, लेकिन अभी फिलहाल सोना दिवाली से पहले जो गिरावट दिखा रहा है, हो सकता है कि इस गिरावट के अंदर आपको काफी अपॉर्चुनिटी मिले खरीदारी की। Overall long term trend positive है। नीचे में जैसे मैंने पहले भी बताया था कि 45,000 से लेकर ऊपर में 48,000, ये एक रेंज बाउंड है। अभी फिलहाल मार्केट इसी दायरे में घूमता हुआ दिखाई दे सकता है। पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि 200 से 300 रुपए की ट्रेडिंग जो है वो हमें देखने को मिल रही है। अभी फिलहाल आज इंट्राडे में 45,800 तक नीचे जा सकता है। वहीं ऊपर की बात करें तो 46,100 तक के स्तर ऊपर में भी देखने को मिल सकते हैं। तो आज इंट्राडे की रेंज जो है वो 45,800 से 46,100 की बनती हुई दिखाई दे रही है।
रूपा जी, इनसे बात करें कच्चे तेल की, तो कच्चे तेल में देख रहे हैं कि आज गिरावट देखने को मिल रही है। आपको क्या लगता है, जिस हिसाब से खबर निकल के सामने आई कि कच्चे तेल की जो इन्वेंट्रीज हैं यूएस के अंदर, उनमें अब एक बढ़त देखने को मिली है कुछ, तो क्या कच्चा तेल के अंदर ये जो बढ़त देखने को मिली थी कीमतों में वो जारी रह पाएगी या फिर कच्चे तेल में अब एक करेक्शन का माहौल देखने को मिलेगा?
देखिए, अभी फिलहाल जो है इन्वेंट्रीज बढ़ने के चलते थोड़ा सा प्रेशर जो है वो जरूर देखने को मिला है और international markets में भी कच्चा तेल लुढ़क गया है और वहीं डोमेस्टिक मार्केट में भी इसके अंदर दबाव आया है। तो अब यहाँ से अब बाजारों के अंदर थोड़ा सा डाउन साइड और बनता हुआ दिखाई दे सकता है, लेकिन बहुत ज्यादा फिलहाल गिरावट दिखाई नहीं दे रही है। अभी कच्चा तेल जो है मुझे लगता है नीचे में $74 का अगर लेवल ब्रेक करता है तो हो सकता है $72 तक भी लुढ़क जाए। तो $72 के आसपास तक मान सकते हैं कि गिरावट आ सकती है। वहीं ऊपर में $76 है, क्योंकि लगातार हमने बाइंग देखी थी और ऊपरी स्तरों पर अब करेक्शन बनती हुई दिखाई दी है, तो ये करेक्शन थोड़ा सा बढ़ सकती है, लेकिन निचले स्तरों पर वापस से खरीदारी देखने को मिल सकती है। आज इंट्राडे में गिरावट का माहौल रह सकता है। डोमेस्टिक मार्केट में भी 5480 से लेकर 5460 का स्तर नीचे में देखने को मिल सकता है। वहीं अगर 5560 के ऊपर मार्केट जाता है तो वापस से तेजी बन सकती है। और मुझे लगता है कि अभी फिलहाल इंट्राडे के लिए फर्स्ट हाफ के लिए आज बाजारों के अंदर बिकवाली करके चला जा सकता है।
जी रूपा जी, basemetals में आपको क्या लगता है, आज basemetals के अंदर क्या स्ट्रेटेजी बनाकर चलना सही रहेगा?
देखिए, basemetals के अंदर भी आज ऊपरी स्तरों पर एक दबाव जरूर देखने को मिला है। कॉपर भी ऊपरी स्तरों से फिसल चुका है, जबकि निकल जो गिरावट दिखा रहा था वो आज हल्के हरे निशान के साथ कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। उठापटक का माहौल काफी देखने को मिल रहा है, लेकिन वहीं बेस मेटल में हर निचले स्तर पर खरीदारी की ही रणनीति होनी चाहिए। जो भी गिरावट आती है उस गिरावट के अंदर बाइंग की स्ट्रेटेजी ही लेकर चलना चाहिए। अगर अब निकल 1400 को लेवल ब्रेक करता है तो वहां पर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है बाइंग की। सेम एज it is मुझे लगता है कि कॉपर भी जब तक 700 के ऊपर होल्ड है तब तक इसमें बाइंग में ही रहना चाहिए। फिलहाल के लिए आज इंट्राडे में 708 तक नीचे एक बार लुढ़कता हुआ दिखाई दे सकता है। तो इंट्राडे पॉइंट ऑफ व्यू से आज गिरावट आ सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी अगर देखें तो अभी भी बाय ऑन डिप की स्ट्रेटेजी लेकर चला जा सकता है।
जी रूपा जी, जानना चाहेंगे आज आपसे कि आज वो कौन सी नॉन agri कमोडिटीज़ रहेंगी जिनके अंदर अच्छा मुनाफा कमा के चला जा सकता है?
देखिए, आज मुझे लगता है कि सोने और चांदी के अंदर ऊपरी स्तरों पर बिकवाली करके चला जा सकता है। छोटी सी बिकवाली इसमें की जा सकती है, लंबी बिकवाली नहीं करना है। आज इंट्राडे में आप मानकर चलिए gold जो है 100 से 150 रुपए की करेक्शन और दिखा सकता है। Same as it is crude के अंदर आज बिकवाली देखने को मिल सकती है। 20 से 30 रुपए की फर्स्ट हाफ में करेक्शन है और 50 से 60 रुपए तक आज इंट्राडे में गिर सकता है। तो यानी कि 5460 के टारगेट के लिए crude को बेचा जा सकता है, वहीं 45,800 के लिए gold में बिकवाली करके चला जा सकता है।
जी, तो ये तो बात करी थी हमने यहाँ पे नॉन agri कमोडिटीज़ की। फिलहाल सिलसिला बाजार को मैं बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही बना रहेगा Market Times TV पर।